Guys welcome to our YouTube channel. So आज की स्टोरी में हम एक लव स्टोरी को देखने वाले हैं, जिसमें हम ये देखेंगे कि कैसे एक पति अपनी पत्नी के लिए पूरी दुनिया से लड़ लेता है, पूरी दुनिया जहान लगा देता है उसे ढूँढने में। जी हाँ, सही समझ रहे हैं आप। आज की हमारी मूवी का नाम है laaptaaa Ladies. सो इस मूवी में सिर्फ यही नहीं दिखाया गया है कि दो हंसों का जोड़ा बिछड़ जाता है और कैसे मिल जाता है, बल्कि एक लेडी की डिग्निटी के बारे में भी बताया गया है कि कैसे एक औरत अपने आप को एम्पावर कर सकती है और अपने आप को आगे बढ़ा सकती है। तो चलिए कहानी की शुरुआत करते हैं। तो हम देखते हैं कि दीपक नाम का एक लड़का फूल नाम की एक लड़की से शादी करके अपने घर जा रहा होता है, क्योंकि शादी के बाद लड़की को बहुत लंबा चौड़े घूंघट में रहना होता है, इसीलिए उसकी बीवी फूल भी बहुत लंबे चौड़े घूंघट में होती है। अब वो लोग ट्रेन से सफ़र करते हैं। जब ट्रेन में जाते हैं तो देखते हैं कि उन्हीं की तरह दो तीन जोड़ों ने और शादी की हुई है। कोइंसिडेंस तो सबसे बड़ा ये था कि जैसे कपड़े फूल और दीपक ने पहने थे, वैसे ही कपड़े उन लोगों ने भी पहने थे। बीच में दीपक ना कहीं इधर उधर चला जाता है, उसे वॉशरूम जाना होता है, तो अपनी बीवी से कहता है कि तुम यहीं बैठे रहना। इसी बीच वहाँ पर लोग आ जाते हैं और फूल को बिल्कुल किनारे में बिठा देते हैं, और जहाँ पर फूल बैठी थी वहाँ पर दूसरी लेडी बैठ जाती है। लेडी इन द सेंस दुल्हन, जो बिल्कुल फूल की तरह ही दिख रही होती है। अब दीपक जब वापस आता है, उसे लगता है ये मेरी ही फूल बैठी हुई है। और रात के टाइम पे जब उसका अपना स्टेशन आ जाता है तो जल्दी जल्दी वो फूल को नोचता है, ऐसे हाथ लगाता है और कहता है चलो टाइम हो गया है, और वो चले जाती है। और वो जो लेडी होती है वो सोचती है कि उसे उसके साथ जाना है या नहीं, लेकिन एट लास्ट वो उसी के साथ चल जाती है। बीच में जब ये लोग अपने घर पहुंचते हैं तो दीपक के दोस्तों ने बैंड बाजे का इंतज़ाम कर रखा था। नाचते गाते हुए ये लोग घर पहुंचते हैं। अब दीपक की माँ फूल की आरती उतारने जा रही थी। थोड़ी बहुत उतारती है, टीका लगाने के लिए कहती है बेटा घूंघट तो ऊपर खोलो। और जैसे ही वो अपना घूंघट ऊपर खोलती है तो बस फिर क्या था, उन लोगों को पता चल जाता है। ये सब देखकर दीपक हक्का बक्का रह जाता है, क्योंकि वो फूल नहीं थी। अब दीपक सोचने लगता है कि ऐसी गलती कैसे हो गई। फिर अपना दिमाग चलाता है कि वहाँ पर तो दो तीन और दुल्हनें थी जो बिल्कुल सेम कपड़े पहनकर बैठी हुई थी। अब दीपक को समझ में आ जाता है कि उसकी बीवी की अदला बदली हो गई है। दीपक के पिताजी उस पर गुस्सा करते हुए कहते हैं, तुम्हें पता नहीं चला, तुम किसी और की बीवी को उठा कर ले आए। तभी लड़की कहती है, इस तंबू जैसे घूंघट के पार ना तो लेडीज़ की शक्ल दिखाई देती है और ना ही लेडीज़ को जूते के अलावा कुछ और दिखता है, तो कोई पहचाने तो पहचाने कैसे। दीपक के पिता के पूछने पर लड़की अपना नाम पुष्पा और अपने पति का नाम पंकज बताती है और बताती है कि उसका ससुराल छत्तीसगढ़ में है, जो कि काफ़ी दूर था। उसने स्टेशन से ट्रेन पकड़ी और फिर अपने घर का एक नंबर बताती है जो कि बार-बार गलत आ रहा था।
अब फूल को दिखाया जाता है जहाँ पुष्पा का पति पंकज उसे अपनी बीवी समझकर उठाता है। वो देखती है कि वो तो दीपक नहीं है। वो उठती है और इधर उधर दीपक को ढूँढने लगती है। दीपक कहीं भी दिखाई नहीं देता। पुष्पा प्रदीप की बीवी थी, पर वो और वो उसे पुकार रहा था, उसे ढूंढ रहा था, पर कहीं मिल नहीं रही थी। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था कि कहाँ चले गई। वह फूल के पास जाता है, उससे पूछता है, गुम हो गई हो क्या, मदद चाहिए? लेकिन फूल उसके बुरे इरादों को पहचान जाती है और वहाँ से भाग जाती है। असल में पुष्पा का नाम पुष्पा नहीं बल्कि जया था और उसके पति का नाम पंकज नहीं बल्कि प्रदीप था। तो प्रदीप के परिवार वालों को जया की बिल्कुल भी चिंता नहीं थी, बल्कि उसने जो पंद्रह लाख की ज्वेलरी पहनी हुई थी उसकी टेंशन थी। अगले सीन में दीपक रेलवे स्टेशन पर पहुंचता है, हर जगह फूल को ढूंढता है पर वो नहीं मिलती। अब इधर प्रदीप के दोस्त भी जया को ढूंढने पर लगे हुए हैं। ना मिलने पर प्रदीप कहता है, भाड़ में जाए, अगर कल तक नहीं मिली तो थाने में और उसके मायके में खबर भेज देंगे, और वैसे भी दहेज का फटफटिया तो आ ही गया है, क्या दिक्कत है। और यह कहकर वो अपनी गर्लफ्रेंड डॉली के घर रात गुजारने चला जाता है। रात में पुष्पा चुपके से बाहर आती है और अपने बैग में से फ़ोन निकाल के उसकी सिम तोड़ देती है। आगे सुनसान स्टेशन और पहचान का कोई भी नहीं। फूल पूरी रात स्टेशन के बाथरूम में बिताती है। फूल को स्टेशन में छोटू और अब्दुल नाम के दो लोग मिलते हैं जो कि उसकी मदद करते हैं और उसे स्टेशन मास्टर के पास लेकर जाते हैं। स्टेशन मास्टर पूछते हैं कि कहाँ से आई हो, ससुराल का नाम क्या है, मायका क्या है, बट फूल को कुछ भी याद नहीं आ रहा था। बस इतना पता था कि किसी फूल के नाम से उसके ससुराल का नाम है। और पुलिस स्टेशन वो जाना नहीं चाहती क्योंकि उसे लग रहा था कि कोर्ट कचहरी का चक्कर तो बहुत ख़राब होता है, वहाँ ना जाना ही बेहतर है। जब स्टेशन मास्टर उससे पूछते हैं कि चलो मायके का नाम तो बता दो, वो कहती है गंगापुर। लेकिन वहाँ पर गंगापुर बहुत सारे गांव थे, उसे अपने रेलवे स्टेशन का नाम पता ही नहीं था। अब सुबह होती है और दीपक पुलिस स्टेशन जा रहा होता है रिपोर्ट लिखवाने के लिए। तो पुष्पा को भी कहता है कि तुम भी साथ चलो, बट पुष्पा मना कर देती है, यह कहकर कि हमको डर लगता है। दीपक कहता है हमें अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदगी है, तुम चिंता मत करो, फूल जब भी हमें मिलेगी उसको तो हम ढूंढ ही लेंगे, लेकिन तुम्हें भी तुम्हारे सही ठिकाने पहुंचा के रहेंगे। वो लोग वो पुलिस स्टेशन चला जाता है।
पुलिस स्टेशन में जो दरोगा होता है वो थोड़ा घूसखोर टाइप के पुलिस वाले होते हैं। दीपक उन्हें बताता है कि इस तारीख को हमारी शादी हुई, वो गंगापुर की रहने वाली है। शादी के अगले ही सुबह मेरी पूरी फैमिली घर वापस लौट गई, लेकिन मैं वहीं रुका क्योंकि फूल के नाना जी की आखिरी मन्नत थी कि फूल की शादी पर उनके कुल देवी को भोग चढ़ाएंगे। अब उसके इसी वजह से हम दो दिन लेट हो गए, लेकिन जब हम वापस आए, ट्रेन से उतरे तो देखा कि हम अपनी बीवी नहीं बल्कि पुष्पा को लेकर आए हैं। दीपक के पास फूल की फ़ोटो के नाम पर एक घूंघट वाली फ़ोटो थी जिसमें उसका चेहरा नहीं दिख रहा था। वो बताता है कि फूल के पास कोई भी ज्वेलरी नहीं है क्योंकि चोरों के डर से उसने पहले से ही उतरवा लिए थे। पुलिस ऑफिसर उनसे भी घूस लेता है और कहता है हम्म ठीक है, कार्रवाई शुरू करते हैं, लेकिन कल पुष्पा को भी साथ में ले आना। नेक्स्ट सीन में छोटू फूल को दादी के पास ले जाता है जो कि स्टेशन में चाय की दुकान लगाती थी। दादी उसे कहती है कि उसके साथ फ्रॉड हो गया है, आजकल यही चल रहा है, ज्वेलरी ले जा लेते हैं और लड़कियों को छोड़ देते हैं, तो बेटा अब तू अपने मायके चली जा। फूल कहती है कि मायके का पता चल भी जाए तो भी मैं अपने मायके नहीं जाऊंगी क्योंकि बहुत बदनामी होगी, लोग सोचेंगे कि लड़की में ही कोई दोष होगा, इसीलिए पति स्टेशन पर छोड़ गए हैं। जो दादी है उनका नाम है मंजू माई। तो मंजू माई का स्वभाव थोड़ा खड़ूस टाइप का था। वो फूल को बेवकूफ़ कह रही थी कि तू बेवकूफ़ है। तो फूल कहती है मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, मुझे अच्छी शिक्षा दी गई है, बहुत अच्छा बनाया गया है। तो मंजू माई कहती है जिस घर में पूरी ज़िंदगी रही हो उस घर का पता ही मालूम नहीं है तुम्हारी अम्मा को, बताओ तो क्या तुम्हारी अम्मा ने तुम्हें अच्छा बनाया है? फूल बोलती है कि हमें हमारी अम्मा ने घर का सारा काम सिखाया है, सब आता है हमें। तो मंजू माई कहती है अच्छा घर जाना आता है क्या? अब प्रदीप ने जया को खोने की रिपोर्ट लिखवा दी तो वही रिपोर्ट आसपास के थाने में भी दे दी जाती है। रिपोर्ट आती है तो पुलिस को शक होता है कि कहीं पुष्पा ही तो जया नहीं। वो इसलिए भी ज़्यादा इंटरेस्टेड होता है क्योंकि उसमें लिखवाया गया होता है कि पुष्पा के पास पंद्रह तोले की ज्वेलरी है और वो तो थोड़ा घूसखोर था ही। अब रात होने पर पुष्पा फिर से छुप छुपा के बाहर जाती है, अपना फ़ोन निकालती है और उसमें न्यू सिम लगाती है और उसे एक्टिवेट कर देती है। यहाँ पर फूल को यकीन था कि दीपक उसे ढूंढ ही रहा होगा और कभी ना कभी उसे खोजते हुए ज़रूर आएगा। और फिर वो मंजू माई के स्टॉल पर काम करना शुरू कर देती है। अब यहाँ पर दीपक की भाभी पूनम उसको दिखाया जाता है जो कि बहुत अच्छा स्केच बनाती थी। अपने पति का भी स्केच बनाकर रखा हुआ था। उसका पति उससे काफ़ी दूर रहता था। उसी दिन पूनम के बेटे बबलू से बात करते टाइम पुष्पा को समझ में आता है कि मेरे हाथ में जो टैटू है जया नाम का, उसका मैं क्या करूं?
दूसरे सीन में दिखाते हैं कि दीपक और पुष्पा दोनों पुलिस स्टेशन जाते हैं। पुष्पा अपना नाम, पिता का नाम, गांव का नाम, पति का नाम सब कुछ झूठ बिठा बताती है। जो रिपोर्ट आई थी उसमें लिखा था कि हाथ में जया नाम गुदवाया है, तो ऑफिसर दिखाने को कहता है। पुष्पा ने जया को श्रेया कर लिया था। ऑफिसर पूछता है, जब नाम पुष्पा है तो क्यों तो तुमने जया क्यों गुदवाया हुआ है? तो वो कहती है कि बचपन में मेरे पिताजी मुझे श्रेया कहकर बुलाते थे। ऑफिसर उसकी फ़ोटो खींचने की बात करता है तो पुष्पा घूंघट ओढ़ लेती है और ये कहते हुए घूंघट को बिना हटाए बोलती है कि अगर मैंने घूंघट को हटा लिया तो मेरी बहुत बदनामी होगी। पुष्पा जैसे ही जाने लगती है तभी ऑफिसर शक से उसे जया कहता है। पुष्पा पलट जाती है, जिससे कि ऑफिसर को समझ आ जाता है कि यह श्रेया नहीं बल्कि जया ही है। अब मंजू माई फूल को अपने घर ले जाती है, जहां वो अकेले रहती थी। फूल पूछती है कि माई तुम यहाँ अकेली क्यों रहती हो? तो वो बताती है कि मेरे बेटे और पति दोनों मेरा ही खाते थे और दारू पीकर मुझे ही मारते थे। फूल को ये बात समझ में आ गई कि मंजू माई ये सब बताते हुए बहुत सेंटी हो गई है, तो फूल बात संभालने के लिए बात को चेंज ही कर देती है और पूछती है, ओहो दादी, मैं आपकी दुकान के लिए कुछ मीठा बना दूं क्या? तो दादी कहती है, बेटा तुम्हारे लिए रसोई पर आई है, ठीक से बना पाओगी? तो फूल कहती है कि पराई रसोई को अपना बनाना, यही चीज़ तो सिखाई है हमारी अम्मा ने। अब मंजू माई और फूल दोनों दुकान की तरफ चले जाते हैं। दुकान में मंजू माई एक आदमी को दो चम्मच वही मिठाई देती है और टेस्ट करने के लिए कहती है। उस आदमी को वो मिठाई बहुत अच्छी लगती है। फूल मंजू माई से कहती है, पहले स्वाद आप तो चख लीजिए, मुंह मीठा कीजिए। लेकिन मंजू माई कहती है कि मुंह मीठा करने के लिए मेरी ज़िंदगी में ऐसा कुछ खास है नहीं। यहाँ पुलिस ऑफिसर पुष्पा पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं कि वह कहाँ जाती है, क्या करती है। वो देखते हैं कि पुष्पा के पास मोबाइल है और वो मंदिर इसलिए जाती थी क्योंकि वहीं पर नेटवर्क सही से आता था। दीपक का एक गुंजन नाम का दोस्त था जिसे पुष्पा बहुत पसंद थी। वो पुष्पा से बात करने का बहाना ढूंढता था, इसीलिए पुष्पा से उसकी थोड़ी बहुत बातचीत हो जाती थी। इसी बीच बाबूजी और गुंजन दोनों बातचीत करते हैं और बाबूजी गुंजन से कहते हैं कि इस बार हमारी फसल में कीड़े लग रहे हैं तो कोई कीटनाशक लाकर छिड़क देते हैं।
वहाँ पुष्पा बैठी होती है तो पुष्पा झट से कहती है कि नहीं बाबूजी, कीटनाशक बहुत बुरा होता है, उसके बदले में आप स्टील की ट्रैप लगवा सकते हैं। कीटनाशक कीड़ा तो मरेगा ही और फल भी खराब नहीं होगा, लोगों की सेहत भी खराब नहीं होगी। और फिर वो स्टील ट्रैप का प्रोसेस बताने लगती है। ये सब सुनकर सब हैरान हो जाते हैं कि एक लड़की को खेती बाड़ी के बारे में इतना कैसे पता। तो पुष्पा थोड़ा झिझक के कहती है कि मेरे बाबूजी की बहुत खेती है, इसीलिए मुझे सब पता है। अब पूनम के पास इतनी अच्छी कला थी, लेकिन उसे ना तो उसकी कद्र थी ना ही महत्व पता था। उसे लगता था कि कला तो अपने आप ही आ जाती है। पुष्पा उसकी बहुत तारीफ करती है। पुष्पा उसे कहती है कि अगर ये कला अपने आप आती तो सबको ना आ जाती। कला सरस्वती माता देती है और देवी माँ कोई फिजूल चीज़ थोड़ी देंगी। पुष्पा और पूनम के बीच काफ़ी बनने लगी थी। इधर पुलिस वाले पुष्पा की जासूसी कर रहे होते हैं। उन्हें पता चलता है कि पुष्पा ने अपने गहने बेचकर किसी को पच्चीस हज़ार रुपये भेजे हैं। इधर फूल को भी अपने हुनर की पहचान होने लगी थी। उसे समझ में आने लगा था कि वह भी कमा सकती है, वह भी इंडिपेंडेंट हो सकती है। फिर वो सोचती है, जब लड़कियां सब कुछ कर सकती हैं तो घर वाले उन्हें इतना लाचार क्यों बना देते हैं? हम लड़कियों को मौका क्यों नहीं दिया जाता? और यही सब क्वेश्चन लेकर वो मंजू माई के पास चली जाती है। मंजू माई से पूछती है। मंजू माई कहती है, शायद डर से कि कहीं औरत को ये समझ ना आ जाए कि उसे मर्दों की कोई खास ज़रूरत नहीं है और फिर बेचारे मर्द वो तो बर्बाद हो जाएंगे। अगले सीन में रात दिखाई जाती है और रात में पुष्पा सब सामान लेकर घर से भाग रही होती है, लेकिन तभी वह दीपक की हालत देखती है कि वो फूल के लिए कैसे तड़प रहा है। तो फिर वो भागने का प्लान कैंसिल कर देती है। दूसरे पुलिस स्टेशन से पुष्पा की फ़ोटो आ जाती है और कंफर्म हो जाता है कि और फिर पुलिस ऑफिसर उसे गिरफ्तार कर लेते हैं। वो सबको बताता है कि ये लड़की चोर है जो कि लड़कों को फंसाती है और फिर उनके घर लूट के भाग जाती है। दीपक भी उसे चोर मान चुका था क्योंकि पुष्पा ने कई झूठ बोले थे, जैसे कि पुष्पा के पास फ़ोन था, उसने बताया नहीं। पुष्पा पढ़ी लिखी थी, उसने जताया नहीं। दीपक को लगता है कि ये झूठी है। थोड़ी देर बाद गुंजन आकर कहता है कि पुष्पा गलत नहीं है और ना ही वो लुटेरी है, ना ही उसने फूल को कहीं किडनैप करवाया है, बल्कि वो तो फूल को ढूंढने में मदद कर रही है।
अब वो मिसिंग पोस्ट दिखाता है जिसमें फूल का स्केच बना हुआ था। पूनम बताती है कि पुष्पा ने मुझसे फूल का स्केच बनवाया था क्योंकि मैंने ही उसे देखा था। और गुंजन कहता है कि फूल के स्केच का पोस्टर उसने मुझसे बनवाया और मुझसे कहा कि मैं इसे छाप दूं, हर जगह लगवा दूं ताकि फूल मिल जाए। वह पोस्टर भी सचमुच फूल तक पहुंच जाता है, जिसे देख उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं कि दीपक उसे ढूंढने में लगा हुआ है। वो लोग पोस्टर पर लिखे नंबर पर कॉल करते हैं पर कोई उसे उठा नहीं रहा था क्योंकि वो नंबर तो पुष्पा का था और पुलिस के पास जमा था। तो अब फूल के ससुराल का नाम सबको पता ही चल गया, जो कि सूरजमुखी था। तो सभी लोग फूल को अच्छे से विदा करके उसे उसके गांव जाने वाली ट्रेन में बिठा देते हैं। दीपक सारी बात पुलिस ऑफिसर को बताता है और बताता है कि जया यानी कि पुष्पा कोई गलत नहीं है। तो जया को मौका दिया जाता है अपना पक्ष रखने का। जया बताती है कि मेरी शादी तय हो गई थी, पर मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी। मैं एक क्लास की टॉपर थी, खेतीबाड़ी की पढ़ाई करना चाहती थी, देहरादून से कोर्स करना चाहती थी, पर घर वालों ने शादी तय करवा दी। शादी के कुछ ही दिन पहले मुझे पता चला कि प्रदीप की पहली बीवी को बच्चा नहीं हो रहा था, इसलिए वो जल गई। जया एक समझदार लड़की थी, इसलिए वो समझ गई कि लड़की जली नहीं बल्कि जलाई गई है। लेकिन घर वालों के प्रेशर में वो प्रदीप से मजबूरी में शादी करती है। शादी वाले दिन पुष्पा की माँ को प्रदीप बहुत गालियाँ देता है क्योंकि दहेज में दस हज़ार रुपये की कमी थी। पुष्पा को अब अपना पति बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। बीच में रोकते हुए ऑफिसर कहते हैं, इतना ही था तो शादी के पहले भाग लेती, शादी के दिन भाग लेती, ट्रेन से भागने की क्या ज़रूरत थी। तो जया कहती है, भागने का तो सोचा ही नहीं था मैंने, मैं तो घूंघट ओढ़कर अपनी किस्मत से समझौता कर दिया था। ये सोच लिया था कि अब जो किस्मत में होगा वही देखा जाएगा। तभी दीपक ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे रेलगाड़ी से उतार दिया। अब जब किस्मत इतना बड़ा इशारा कर रही थी तो मैं कैसे वापस मुड़ सकती थी। वो बताती है कि हेमा त्रिपाठी मेरी बड़ी बहन है, कंगन बेचकर मनी ऑर्डर उसी को ही भेजा है ताकि वो मेरे कोर्स और हॉस्टल की फ़ीस भर सके। कल रात की बस थी मेरी देहरादून की, पर आप लोगों ने मुझे जेल में डाल दिया। दीपक कहता है, इतना झूठ बोला था तो एक बार सच बोल देती।
जया कहती है कि अगर सच बता देती तो क्या आप लोग मुझे अकेले जाने देते? मैंने अपने सगों से विनती की, वो तो माने नहीं, आप क्या ही मेरी सुनते। मुझे बस एक हफ्ता चुप रहना था, लेकिन ये पूरी दुनिया मुझे मेरे घर पहुंचाने में लग गई। मैंने चोरी की भी तो क्या की, बस अपने लिए आज़ादी चुरा कर भाग रही थी। लेकिन दीपक की हालत देखी तो मैं रुक गई। मैंने पूनम से स्केच बनवाया ताकि फूल मिल जाए, सब सही हो जाए। फिर याद आता है कि पुष्पा के नंबर पर कॉल्स आए होंगे, लेकिन फ़ोन तो दरोगा के पास था। फ़ोन ऑन किया, उसमें बारह मिस्ड कॉल आई हुई थी। फ़ोन करने पर पता चल जाता है कि फूल वहाँ थी। दरोगा पुष्पा को जाने नहीं देता क्योंकि प्रदीप आने वाला था। वो कहता है कि तुम्हारा केस अभी ख़त्म नहीं हुआ है। फिर प्रदीप आ जाता है। प्रदीप उस पर बहुत गुस्सा करता है, उसे खींचकर थप्पड़ मार देता है और वहाँ मौजूद कोई भी इंसान कुछ नहीं करता। जैसे ही उसे लेकर जाने लगता है तो श्याम कहता है कि प्रदीप बाबू, केस एक तो ख़त्म हो गया, लेकिन अब दूसरा केस चालू हो सकता है। आगे कहता है कि मैडम बालिग है, तुम उसे ले जाना चाहते हो वो ठीक है, लेकिन क्या वो तुम्हारे साथ जाना चाहती है? तुम उन्हें ज़बरदस्ती नहीं ले जा सकते। ये जो तुमने थाने में दहेज की बात की है, औरत पर हाथ उठाने की हिम्मत की है, उसे डराया धमकाया, ये जो सब कुछ किया है ना बाबू आपने, ये सब एक अपराध है। प्रदीप बाबू, अगर ये फिजिकल अब्यूज़ और दहेज का केस दर्ज कर देगी ना, तो आपको तुरंत अंदर कर दिया जाएगा और पुराना केस भी खुलेगा। जांच होगी कि आपकी पहली बीवी जली थी या जलाई गई थी। प्रदीप तुरंत वहाँ से खिसक लेता है क्योंकि उसे समझ आ गया था कि ऑफिसर जया के साथ है, उसके साथ नहीं। ऑफिसर ने भले ही घूस ले लेके कई गलत काम किए हो, पर इस बार वो सही काम करता है और पुष्पा को उसके जेवर लौटाते हुए कहता है, अच्छे से पढ़ना बेटा। नेक्स्ट सीन में दीपक स्टेशन पर पहुंचता है। वहां उसे उसकी फूल मिल ही जाती है। दोनों एक दूसरे को पाकर खुशी से एक दूसरे को जकड़ लेते हैं। दीपक उसे घर ले जाता है तो पूरा परिवार भी उसे देखकर खुश हो जाता है कि चलो घर की बहू घर में आ गई। फूल के घर पहुंचने की खबर मंजू माई को पहुंच जाती है।
उनकी आंखों में भी आंसू आ जाते हैं और वो आज पहली बार अपना मुंह मीठा करती है, क्योंकि आज वो खुद से अकेले ट्रेन में बैठकर अपने घर सही सलामत पहुंच गई। ये इंडिपेंडेंट होने का एक बहुत बड़ा रीज़न, बहुत बड़ा स्टेप माना जा सकता था। मंजू माई के लिए ये बात बहुत बड़ी थी कि वह बच्ची जिसे अपने घर का एड्रेस भी नहीं पता था, वो सही सलामत उस जगह पहुंच गई जहां उसने कभी कदम भी नहीं रखा। इसलिए इस खुशी में उन्होंने अपना मुंह मीठा किया। अब हम देखते हैं कि जया देहरादून जा रही थी पढ़ाई करने के लिए। सब उसे छोड़ने के लिए वापस आते हैं। विदाई के विदाई के टाइम जया वापस दोबारा आने का वादा करके निकल जाती है और अपने सपनों को पूरा करने के लिए चली जाती है। और इसी कहानी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, हमने देखा कि एक ऐसी खूबसूरत कहानी दिखाई गई है जिसमें बताया गया है कि औरत का महत्व क्या है और उसे किस तरह से बेड़ियों में बांधा गया है। अगर औरत अपना हक मांगती है तो सोचा जाता है कि वो बिगड़ गई है। वो पैसे कमाने के बारे में सोचती है तो उसे लालची माना जाता है। वो बाहर काम करती है तो उसका कैरेक्टर ढीला मान लिया जाता है। मान लिया जाता है कि वो ख़राब हो चुकी है, वो दूसरे मर्दों को रिझाने लगी है। उन्हें पढ़ने नहीं दिया जाता, बस घर का काम करवाया जाता है, वही सिखाया जाता है और सिर्फ यही दिखाया जाता है कि अपने पति के ऊपर डिपेंडेंट रहो। इस वजह से ही बहुत सारी लड़कियां आज भी आगे नहीं बढ़ पा रही हैं। कहानी कैसी लगी इस बात के बारे में हमें ज़रूर बताइएगा। आप मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं कि मैं नेक्स्ट कहानी किसके ऊपर बनाऊं। कहानी में क्या-क्या प्रॉब्लम्स, क्या-क्या दिक्कतें आप लोगों को फेस करनी पड़ रही हैं, कृपया करके मुझे वो भी बताएं। आपके सजेशन मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। तो अलविदा लेती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।